नमस्कार दोस्तो जशिराम कैसे हैं आप सब हमारे YouTube चैनल The Nationalist Media में आप सभी का स्वागत है जैसा कि मैं पहली भी बता चुकी हूँ कि समाज में हमारे जो बेटियां होती हैं उस चीज के खिलाफ बोलेंगी, खास दोर पे एक ऐसे समाज में जहां पर हर तरीके से बेटियों को बोलने की आजादी होती है, खास दोर पे एक ऐसे देश में जहां पर बेटियों के लिए हर तरीके के नियम कानून बने होते हैं, तो फिर क्यों ना वो अपने समाज और ने समाज को अपना भी लें हो सकता है वो यह सोचे कि शायद एक ऐसा जीवन जीने के लिए मुझे इस समाज से बाहर जाना होगा और फिर वो चली जाती है मैं बात कर रहे हूँ एक ऐसी लड़के की जिसने एक लड़के से प्रेम किया और क्योंकि उसके समाज में कुछ ऐसी कूप रथाएं हैं जो उसे मजबूर करती हैं उन्ही लड़कियों पर हर तरीके से अत्याचार करने के लिए और उन्ही को प्रताओं से बचने के लिए उसने ये कदम उठाया उसने सोचा कि मैं अपने समाज अपने पंत को ही छोड़ देती हूँ जिसके कारण मुझे एक ऐसी आजादी मिलेगी जिससे मैं खुली हवा में सांस ले सकूँगी और अपनी जो लाइफ है वो अपने हिस मैं बात कर रही हूँ यूपी के मुरादाबाद से एक लड़की की जिसने घरवापसी की है उसने अपना पंत जहां पर उसे समस्या थी जहां पर उसे हर तरीके से एक डर बैठा हुआ था कि वो कभी भी तीन तलाक या हलाला की शिकार हो सकती है उस पंत को उसने छोड़ द कर दिया है और वह नरकी से मांसी बन गई है दरसल होता यह कि उसे एक लड़के से प्रेम हो जाता है है जिसका नाम होता है सुनी जर्के से बात करते करते उसे एसास होता है कि यह लड़का परफेक्ट है जो मेरा जीवन सवार सकता है और मेरी मुझे अपनी पत्नी बनाकर मुझे हर तरीके से एक सफल जीवन दे सकता है. वो उस लड़के से बात करती है, बात चित करते-करते हैं, वो उसे अपनी शादी के लिए प्रपोस्ट करती है, क्योंकि लड़का भी पसंद करता था, तो वो इस बात को मान जाता है लड़की की जो शादी का प्रपोजल है उसे अक्सप्ट कर लेता है फिर यह दोनों अपने परिवार वालों से बात करती है बात करते हैं तो क्योंकि सुनील का परिवार इस बात के लिए मान जाता है लेकिन जो नर्गिस का परिवार है वो किसी भी कीमत पर इस बात के लिए मानता और वो हर तरीके से अपनी बैटी के साथ धंकी भरे काम करते हैं उसे परशान करते हैं उसे हर तरीके की जो भी धंकी वो दे सकते हैं उस तरीके की धंकी उसे देते हैं डराते हैं धंकाते हैं मारते भी हैं लेकिन नर्गिस क्योंकि वो चाहती थी कि वो एक अच्छी ल जो ये समझे कि मैं एक महिला हूँ, मैं एक लड़की हूँ, जो जीवन जीना चाहती है, कोई चीज नहीं, कोई वस्तू नहीं हूँ, बस इसी दे सोचकर उसने सुनील के साथ रहने की ही सोची, और अपने परिवार के खिलाफ जाकर सुनील को एक आरे समाज मंदिर में ले ग और शुद्धी करण के बाद उसको उसका नाम करण किया गया, उसका नाम दे दिया गया मांसी, उसके बाद दोनों की शादी जिस तरीके से पूरे रिती रिवाज के साथ होनी चाहिए, विदी विदान के साथ होनी चाहिए, उसी विदी विदान के साथ इन दोनों की शाद करवाते हैं पुलिस में और ये लिखवाते हैं कि वो नर्गिस को बहला फुसला कर ले रहा है बहला फुसला कर हमारी बेटी के साथ जान बुझकर उसने शादी कर ली है वो कहीं ना कहीं उसके साथ उसको परिशान करेगा तरह तरह की जो इर्जाम है वो लगाए गए हैं उस किसी भी तरीके से नाभालिक नहीं और से कम नहीं है कि इस तरह की स्वुटली से कर आती है चापर जो मलत दो आती है जो भी क्यान खुर